Hello Gemini, welcome to love with universe. आज हम यहाँ पर आपका लव रीडिंग करने वाले हैं, मतलब कि 17 से 31 तारीख के अंदर आपके Love Life में क्या-क्या होने वाला है आपके Love Life के साइड से, वही हम चेक करने वाले हैं डिटेल में। सो प्लीज़ पॉजिटिव रहें, मतलब कि अगर आप मैरिड हो या फिर अनमैरिड हो, नो मैटर, यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशंस मिल जाएंगे आपकी Love Life से रिलेटेड। तो फर्स्ट जो कार्ड है यहाँ पर three of coins, and, uh, next जो कार्ड है the lovers. Oh my God, बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है एंड आपका कार्ड है। सो, uh, ये रीडिंग आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, या फिर इस रीडिंग में कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशंस आपको डेफिनेटली मिल जाएंगे जो आपके लिए ज़रूरी होगा। तो बॉटम ऑफ the deck में यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री ऑफ कप्स। इस टाइम पर आपकी Love Life से रिलेटेड कुछ खुशियाँ, कुछ इंजॉयमेंट आपकी लाइफ में एंटर करती हुई दिख रही हैं। मुझे दिख रही हैं बहुत टाइम से रुका हुआ कोई एक काम आपके Love Life के साइड से बनने वाला है। एंड इस टाइम पर आपके घर के किसी इनविटेशन में आप अपने पर्सन को इनवाइट कर सकते हो, या फिर ये एनर्जी वाइज वर्सा हो सकता है। हम्म? एंड कुछ लोगों के लिए दिख रहे हैं आपके पर्सन उनके घर से आपको लेकर कुछ बातें करने वाले हैं, एंड uh, कुछ परमिशंस भी मांगते हुए दिख रहे हैं उनके घर वालों से आपसे रिलेटेड। हम्म, तो ऐसी एक चीज़ दिख रही है एंड इसके दौरान आप बहुत ज़्यादा खुश होते हुए दिख रहे हो। Love Life की साइड से एक uh, बहुत बड़ा खुशी आपकी तरफ आती हुई दिख रही है। सो, इस टाइम पर आपको कुछ गिफ्ट्स भी मिल सकता है, कुछ इनविटेशंस, कुछ कन्फेशन, um, कुछ कमिटमेंट भी आपको मिल सकता है। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हो अर्थ साइन टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन है, जेमिनाई की एनर्जी हाई दिख रही है। इसके साथ water sign Cancer Scorpio Pisces की एनर्जी है। सो यस, यही एनर्जीज यहाँ पर मौजूद हैं। देखो 17 से 31 तारीख के अंदर आपकी Love Life से रिलेटेड कोई एक काम आप दोनों को एक साथ मिलकर करना पड़ सकता है। मतलब कि आप जिनको पसंद करते हो, प्यार करते हो, उनके साथ आप कोलैबोरेट करके कोई एक काम को अंजाम देते हुए दिख रहे हो। एंड, uh, इस काम में थोड़ा सा बर्डन्स भी आएगा, थोड़ा सा प्रेशर भी शायद फैमिली की तरफ से क्रिएट किया जाएगा, या फिर uh, समाज का कोई डर रहेगा, कुछ ना कुछ चीज़ें ब्लॉकेजेस यहाँ पर दिख रही हैं। बट उसके बावजूद भी आप दोनों का ये जो एक साथ काम करना होगा, ये एक सक्सेस ला कर देगा Love Life के साइड से। हम्म? तो ये कुछ भी हो सकता है, किसी को कन्विंस करना या फिर किसी को मनाना, फाइन। एंड यहाँ पर मुझे दिख रही है कि इस टाइम पर, इस काम के दौरान, इस सक्सेस के दौरान आपके Love Life में एक रोमांटिक, एक लवली सिचुएशन क्रिएट होने वाला है। आप दोनों एक दूसरे के और ज़्यादा करीब आने वाले हो, एक दूसरे को फील करने वाले हो। कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग दिख रही है जिसकी वजह से हो सकता है आप दोनों कुछ टाइम तक ब्लॉकेजिंग सिचुएशन में थे या फिर एक दूसरे से दूरियां क्रिएट कर रहे थे। तो इस टाइम पर आप दोनों का दूरियां भी खत्म होती हुई दिख रही हैं। अगर आप किसी इंसान की तरफ से कॉल, टेक्स्ट, मैसेजेस के लिए वेट कर रहे थे तो येस, ये चीज़ भी आने का एक बिग पॉसिबिलिटी दिख रही है। मतलब कि ट्वेंटी सिक्स तारीख के आसपास ये चीज़ आपको मिलने वाला है। यहाँ पर एक चीज़ है कि आपके पर्सन ने अगर आपके दिल को दुखाया था एक हफ्ते के अंदर, तो वो इंसान ना रियलाइज़ करने वाले हैं इस बात को, एंड इसकी वजह से आपकी तरफ उनके कुछ कन्फेशन ले आते हुए दिख रहे हैं, उनके दिल के माफ़ी आपकी तरफ ले आते हुए दिख रहे हैं। इस टाइम पर आपको हो सकता है वो कुछ फ्लावर्स गिफ्ट करे, कुछ ऐसी चीज़ें आपको दिखाए या फिर बताए जिससे आप खुश हो जाओ, थोड़ा सा पीसफुल हो जाओ। एंड साथ में ही दिख रही हैं आपके Love Life के साइड से आपके पास कुछ अपॉर्चुनिटीज़, कुछ चॉइसेस अवेलेबल होने वाला है। हो सकता है जिस चीज़ के लिए आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हो एंड इसकी वजह से आपके Love Life से रिलेटेड कुछ सेलिब्रेशन के रूबरू आप हो जाओ, ऐसा भी हो सकता है। एंड यहाँ पर मुझे दिख रही हैं कि आपको ना कोई दो इंसान पसंद करता है, मतलब कि यहाँ पर दो पर्सन्स की एनर्जी वाइब्स मुझे आ रही हैं कि आप अगर कोई एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप में हो तो डेफिनेटली आपके पार्टनर आपको पसंद करते हैं, प्यार करता है, एंड इसके बावजूद भी कोई एक और इंसान है जो आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपको देख रहे हैं, आपको पसंद कर रहे हैं, आपको पाने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, तो ये जो इंसान है ये आपका सीक्रेट एडमायरर हो सकता है। तो इस टाइम पर आपको ना बहुत ज़्यादा एक लॉयल वाला फीलिंग्स आएगा किसी एक इंसान की तरफ से। तो इस टाइम पर आप क्लियर तरीके से समझ पाओगे कौन इंसान आपको प्यार कर रहा है, कौन इंसान आपको धोखा दे रहा है। ओके, या फिर कौन इंसान आपको सबसे ज़्यादा प्यार करता है, किसके साथ आप खुश रहोगे जीवन भर। तो ऐसा एक क्लैरिटी, ऐसा एक ट्रूथ आपके सामने इस टाइम पर आती हुई दिख रही है मुझे। तो देख लेते हैं इस टाइम पर डिवाइन आपको क्या गाइड करना चाहते हैं आपके Love Life के साइड से 17 से 31 तारीख के अंदर जनवरी मंथ के लिए। तो यहाँ पर है nothing is yet set in stone. Okay, love life से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन था, कोई क्वेश्चन था, तो उस चीज़ का आंसर, उस चीज़ का क्लैरिटी आपको मिलने वाला है। ओके, क्योंकि यहाँ पर डिवाइन आपको ये अश्योरेंस देने वाले हैं कि आप जिस पैथ में हो वो पैथ एकदम से सही है आपके Love Life के साइड से, या फिर जिस चीज़ को आप इस टाइम पर चूज़ करोगे वो आपके लिए सही साबित होने वाला है। इस चीज़ का क्लैरिफिकेशन आप खुद महसूस कर पाओगे, देख पाओगे। फाइन, सो आपका कन्फ्यूजन डेफिनेटली मिटने वाला है। एंड, uh, बॉटम द डेक में है communication is key, new moon in Gemini. ये आपके लिए स्पेशल मैसेज है डिवाइन की तरफ से कि, आ, कोई भी सिचुएशन हो Love Life के साइड से, आ, आपको कम्युनिकेट करना है। किसी इंसान को अगर गलत समझ रहे हो, मन ही मन उनके लिए कुछ फीलिंग्स रखकर बैठे हो, या फिर किसी को दूर से पसंद कर रहे हो, बताना चाहते हो बट नहीं बता पा रहे हो, कुछ भी सिचुएशन हो आपके Love Life के साइड से इस टाइम पर आपको कम्युनिकेट करना है, वो चाहे अच्छा हो वो चाहे बुरा हो। तो हर एक सिचुएशन आपको बेहतर तरीके से, आ, हील होता हुआ नज़र आएगा, बेहतर तरीके से आपके सामने प्रेजेंट होता हुआ आपको नज़र आएगा। हम्म। सो ये आपके लिए लव रीडिंग है 17 से 31 तारीख के लिए, जनवरी मंथ के लिए। So thank you Gemini, thanks for watching. And तक रीडिंग को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। बाय।